तेज गर्मी और भयंकर लू से बचने के लिए खीरे का जूस बेस्ट ऑप्शन है। तो चलिए आज बनाते हैं फटाफट से ये खीरे का जूस, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
cucumber यानी खीरे का जूस बनाने के लिए हमने दो खीरा को धुलकर छीलकर इसे पतला पतला सा काट लिया। अगर आपको ज़्यादा जूस बनाना है तो आप ज़्यादा खीरा को छीलकर उसे ऐसे ही पतला पतला काट लें। थोड़े से पत्ते पुदीना के लेने हैं और थोड़ी सी हरी धनिया के लेने हैं। दोनों ही पत्ते लें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अभी हम सबसे पहले खीरे को डालेंगे मिक्सी के जार में और साथ ही हम धनिया और थोड़े से पुदीना की पत्तियाँ भी डाल देंगे। पुदीना की पत्तियों से इसमें ज़्यादा ठंडक आती है और धनिया दोनों मिल जाने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें एकदम ठंडा ठंडा सा पानी डालेंगे। ये ठंडा ठंडा सा जूस बनकर तैयार होता है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे और भी ज़्यादा ठंडा करने के लिए इसमें हम थोड़ी सी आइस क्यूब डालेंगे, थोड़ा सा सफ़ेद नमक डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक भी डालेंगे। काला नमक डालने से टेस्ट बहुत अच्छा बन जाता है। थोड़ा सा भुना पिसा जीरा डालेंगे और इसे हम फटाक से पीस लेते हैं। एकदम बारीक इसे हमें पीस लेना है। और ये देखिए हमारा cucumber जूस बन करके तैयार है। आप इसे चाहें तो छन्नी से छान कर पी सकते हैं या इसे आप ऐसे ही पिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे हम सर्व कर देते हैं, ग्लास में डालेंगे और साइड में एक नींबू की स्लाइस लगा देंगे, थोड़े से पुदीना के पत्ते ऊपर से डाल देंगे और इसे ठंडा ठंडा पिए और इस भयंकर गर्मी के मौसम को एंजॉय करें। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।